तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं इस इन्वर्टर के ऊपर आज हम ये किचन चिमनी चला के दिखाने वाले हैं। उसके बाद में ये मिक्सर मशीन आपको चला के दिखाएंगे और उसके बाद में आपको बताएंगे कि अगर आपका इतना लोड है या इससे ज़्यादा है तो आपको ये इन्वर्टर लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए।
फ्रेंड्स, अगर आप अपने घर या ऑफिस के लिए एक वन के वी ए का सोलर इन्वर्टर सिस्टम लेना चाहते हैं लेकिन आपको नहीं पता कि कौन सा इन्वर्टर सिस्टम आपके लिए बेस्ट है, क्योंकि फ्रेंड्स जब हम मार्केट में जाते हैं इन्वर्टर लेने के लिए तो वहां पर अलग अलग कंपनियों के अनेक प्रकार के इन्वर्टर आपको दिखाए जाते हैं, लेकिन आपको तो पता ही नहीं है कि कौन सा वन के वी ए का इन्वर्टर सिस्टम बढ़िया है और कौन सी कंपनी का आपको इन्वर्टर सिस्टम लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स इन्हीं को देखते हुए आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं एक कंप्लीट सोलर इन्वर्टर सिस्टम जो कि आता है ईस्टमैन कंपनी की साइड से। फ्रेंड्स इस इन्वर्टर का मॉडल नंबर है ई जी पी चौदह सौ बाई ट्वेल्व वोल्ट। फ्रेंड्स ये ट्वेल्व वोल्ट सिस्टम है, यानी कि इसके ऊपर आप सिंगल ट्वेल्व वोल्ट की बैटरी लगा सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आपके घर का लोड ज़्यादा है तो आप ईस्टमैन के ही इससे दूसरे वाले मॉडल भी ले सकते हैं। फ्रेंड्स दिए हुए स्क्रीन पे कॉन्टैक्ट नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये कंपनी का इंक्वायरी नंबर है, इनसे आप इंक्वायरी करके यानी कि इन्वर्टर के बारे में डिटेल से जानकारी ले सकते हैं और ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम इस इन्वर्टर के ऊपर हैवी से हैवी लोड चलाकर आपको दिखाने वाले हैं। फ्रेंड्स इस इन्वर्टर के क्या क्या फीचर हैं, क्या क्या फंक्शन है, कितनी इसके साथ में वारंटी देखने को मिलती है, कैसे इसको इंस्टॉल किया जाता है, इसके ऊपर हमने एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है। अगर आप वो डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स एक बार हम इस इन्वर्टर के मेन मेन फंक्शन देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये है ईस्टमैन कंपनी का गोल्ड सीरीज का P W M technology solar home P C U. तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके एक डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। रनिंग के अंदर क्या कुछ डाटा आ रहा है, कितने परसेंट लोड चल रहा है, कितनी वोल्टेज आ रही है, सोलर से कितनी पावर बन रही है, वो सारी जानकारी आपको इस डिस्प्ले में देखने को मिल जाती है। और फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं, कौन सा मोड अनेबल है, कौन सा मोड डिसेबल है, सारी जानकारी यहाँ से इंडिकेटर से मिल जाएगी। और इस डिस्प्ले के अंदर इस इन्वर्टर की सेटिंग करने के लिए यहाँ पे कुछ बटन दिए गए हैं और मोड को अनेबल डिसेबल करने के लिए भी इन्हीं बटन का यूज कर सकते हैं। और सिस्टम को ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पे आपको ये बटन देखने को मिल जाता है। और फ्रंट का लुक आप देख सकते हैं फ्रेंड, डबल कलर कोडिंग के अंदर आता है, जो कि इसका लुक काफ़ी शानदार बन जाता है। अभी हम इसके बैक साइड के पैनल को भी देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये है इन्वर्टर का बैक साइड का पैनल। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सोलर के लिए कनेक्टर दिए गए हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव। यहाँ पे हम सोलर पैनल कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अभी हमने नहीं कनेक्ट किए हुए हैं। और यहाँ पे एक इंडिकेटर देखने को मिल जाता है। मान लीजिए सोलर पैनल के कनेक्शन हमारे उल्टे हो जाते हैं तो इंडिकेटर ऑन हो जाएगा। और फ्रेंड्स आउटपुट के लिए यहाँ पे एक पावर सॉकेट दी गई है, जहाँ से हम इसकी पावर यूज कर सकते हैं।
ए सी को रीसेट करने के लिए यहाँ पे एक ये बटन दिया गया है। मेन चार्ज के लिए यानी कि मेन सप्लाई जो ग्रिड से सप्लाई आती है उससे चार्ज करने के लिए एक केबल दी गई है जो कि मेन इनपुट ए सी इनपुट है, जो कि थ्री पिन टॉप के साथ में आती है ये केबल। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखेंगे तो एक ये ब्लैक कलर की केबल और एक रेड कलर की केबल आपको देखने को मिल जाती है, जो कि ब्लैक कलर है वो नेगेटिव है बैटरी के लिए, पॉजिटिव है वो रेड कलर की बैटरी के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पे आप देखेंगे तो एक यहाँ पे कूलिंग फैन दिया गया है जो कि एक सोलर सिस्टम है, तो इसके ऊपर यहाँ पे कूलिंग फैन होना बहुत ही ज़रूरी है। और फ्रेंड्स यहाँ पे एक स्टिकर दिया गया है जिसके ऊपर इसका model number, output voltage, main input voltage, कितने इसके ऊपर सोलर पैनल लगा सकते हैं और इसका सीरियल नंबर सब कुछ दिया गया है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी हम इसके ऊपर हैवी लोड कनेक्ट करके आपको दिखाते हैं। फ्रेंड्स हम लोड कैसे कनेक्ट करेंगे, ना तो फ्रेंड्स हम इसके ऊपर में मेन सप्लाई को कनेक्ट करने वाले हैं और ना ही हम इसके ऊपर सोलर पैनल कनेक्ट करने वाले हैं। हम ये देखने वाले हैं क्या ये इन्वर्टर बैटरी के ऊपर रन कर पाएगा, यानी कि हैवी लोड चला पाएगा। क्योंकि फ्रेंड्स कई बार क्या होता है कि ना तो मेन सप्लाई होती है और ना ही सोलर पैनल से सप्लाई मिलती है। तो उस
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं इस इन्वर्टर के ऊपर आज हम ये किचन चिमनी चला के दिखाने वाले हैं। उसके बाद में ये मिक्सर मशीन आपको चला के दिखाएंगे और उसके बाद में आपको बताएंगे कि अगर आपका इतना लोड है या इससे ज़्यादा है तो आपको ये इन्वर्टर लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर आपका लोड ज़्यादा है तो आपको कौन सा इन्वर्टर लेना चाहिए वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। उससे पहले फ्रेंड्स मैंने जैसा कि पहले वीडियो में बताया है कि ना तो हम इसके साथ में मेन ए सी सप्लाई कनेक्ट करने वाले हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमने हटा रखा है, और ना ही हमने यहाँ पे सोलर पैनल कनेक्ट किए हैं, डिस्कनेक्ट कर रखे हैं, कोई हमने सोलर पैनल नहीं लगा रखा है। सिंपली हमने इसके अंदर आउटपुट के अंदर यहाँ पे एक ये थ्री पिन टॉप लगाया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक्सटेंशन बोर्ड के अंदर आया हुआ है। तो फ्रेंड्स यहाँ से हमने इन्वर्टर से एक्सटेंशन बोर्ड के अंदर पावर आई हुई है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको एक बार किचन चिमनी के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो किचन चिमनी की जो पावर है वो यहाँ पे वन नंबर पावर है, ये टू नंबर है, ये थ्री नंबर है, और यहाँ पे ये दो छोटी छोटी जो एल ई डी लगी हुई है उनकी जो पावर बटन है, ठीक है, ऑन ऑफ करने के लिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, किचन चिमनी का पूरा का पूरा लोड इस इन्वर्टर के ऊपर आपको डाल के दिखाने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो फ्रेंड्स आपको पता लग जाएगा कि अभी जीरो परसेंट लोड चल रहा है। ठीक है, साथ में ही आपको डिस्प्ले में यहाँ पे कॉर्नर पे पता लगता रहेगा कि कितना लोड यहाँ पे अभी चल रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी हम स्टार्ट करते हैं एक एक करके चलाना।
अभी हम इस किचन चिमनी को ऑन करते हैं। सबसे पहले हम इसको वन की स्पीड में रखते हैं। तो फ्रेंड्स आपको इसकी आवाज़ आ रही होगी, तो ये हमारी ऑन हो गई है। साइड में आपको कॉर्नर पे लोड भी चलता हुआ दिखाई दे रहा है कि चौदह परसेंट लोड यहाँ पे चल रहा है। अभी हम इसको दो नंबर पे चलाते हैं।
तो फ्रेंड्स इसकी स्पीड यहाँ पे हमने बढ़ा दी है और लोड भी आप देख सकते हैं पंद्रह परसेंट तक यहाँ पे लोड आ गया है इसके ऊपर। अभी हम इसके ऊपर तीन परसेंट थ्री स्पीड पे करते हैं इसको। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी स्पीड और ज़्यादा बढ़ गई है और इसका जो लोड चल रहा है फ्रेंड्स वो सिर्फ और सिर्फ उन्नीस परसेंट नाइनटीन परसेंट ही लोड चल रहा है। इसके साथ में फ्रेंड्स यहाँ पे दो एल ई डी लाइट दी गई है, उनको भी हम ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने दोनों एल ई डी लाइट भी ऑन कर दी है, लेकिन जो लोड है वो इन्वर्टर के ऊपर सिर्फ और सिर्फ उन्नीस परसेंट ही लोड चल रहा है। यानी कि अगर आपके किचन में एक चिमनी है तो आप इस इन्वर्टर के ऊपर बड़े ही आराम से चला सकते हैं, उसके साथ में अपना कोई भी लोड आराम से चला सकते हैं। फ्रेंड्स अभी हम क्या करेंगे, इस किचन चिमनी को भी साथ में चलाएंगे और मिक्सी मशीन को भी साथ में ही चलाएंगे। तो फ्रेंड्स जो मिक्सी मशीन है हमारी उसके ऊपर हम जार लगाएंगे, जार के अंदर हम कुछ गेहूं वगैरह या फिर बाजरा वगैरह रख लेते हैं जिससे कि हम लोड वगैरह आपको चला के दिखा सकें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर हमने यहाँ पे बाजरा लगाया रखा हुआ है जिससे कि हम क्या है मिक्सी के ऊपर लोड वगैरह डाल के आपको दिखा सके। तो ये किचन चिमनी है वो अभी फुल लोड के ऊपर चल रही है। फ्रेंड्स आप कॉर्नर के अंदर देखते रहना कितने परसेंट तक का लोड जा रहा है, क्योंकि मैं अभी आपको मिक्सी मशीन चला के दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए तो लो स्पीड है, मीडियम स्पीड है और हाई स्पीड है, ठीक है। तो फ्रेंड जैसा कि अभी आपने देखा इस इन्वर्टर के ऊपर हमने सबसे पहले किचन चिमनी को चला के दिखाया आपको। किचन चिमनी कितना लोड ले रही थी वो भी आपको पता लग गया। उसके बाद में फ्रेंड्स हमने इसके साथ में ही यहाँ पे मिक्सी मशीन को भी चला के दिखाया और दोनों का लोड इस इन्वर्टर ने बड़े ही आसानी से ले लिया। आपने देखा भी था कितने परसेंट तक इसका लोड गया था, शायद फ्रेंड्स सत्तानवे परसेंट तक इनका लोड गया था, लेकिन इन्वर्टर पे कोई अलार्म वगैरह नहीं आया, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो इन्वर्टर है ये एक पावरफुल इन्वर्टर है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आपका घर का लोड वन के वी ए का है तो आप ये इन्वर्टर ले सकते हैं। अगर आपके घर का ज़्यादा लोड है तो आप ईस्टमैन के ही दूसरे बड़े वाले इन्वर्टर आते हैं वो इन्वर्टर ले सकते हैं। स्क्रीन पे आपको नंबर देखने को मिल जाएगा जो कि कंपनी का इंक्वायरी नंबर है, वहां पे कांटेक्ट करके आप इनसे बातचीत कर सकते हैं, इंक्वायरी ले सकते हैं और ऑनलाइन अपने घर पे भी मंगवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी, आपको ये डेमोस्ट्रेशन कैसा लगा, तो फ्रेंड्स ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।